नमस्ते फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है जी आप लोगों के? हाँ जी, आई होप सो सब बढ़िया होंगे। Myself varun Jain, chartered accountant by profession. स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज की जो वीडियो है वो बहुत ही स्पेशल वीडियो है। मेरे पास जनरली कई सारे बिजनेसमैन हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनसे क्वेरी आती है कि सर ये जो stock market से हम इनकम कमाते हैं इनके Taxability किस हिसाब से होती है। बड़ा एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि सर stock market पे जो इनकम कमाई जाती है, जो एक ट्रेडर होता है, इन्वेस्टर होता है, उसको जो इनकम मिलती है उस पे income tax किस हिसाब से लगता है। तो मुझे लगा कि क्यों ना हम इसके ऊपर एक वीडियो बनाएं, क्योंकि कई सारी क्वेरीज आती रहती थी और मैं बार-बार उनको आंसर करता था। बेटर यही रहेगा कि इसके ऊपर एक वीडियो बना दी जाए सो दैट सब तक ये इंफॉर्मेशन, एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पहुंच जाए। अब ये वीडियो बिजनेसमैन हो, चाहे वो स्टूडेंट हो, स्टूडेंट कोई भी कोर्स का हो, चाहे वो ca हो, सीएस हो, सीएमए का स्टूडेंट हो, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाएगी वीडियो। अगर कोई बिजनेस करता है बंदा, इन्वेस्टिंग करता है, ट्रेडिंग करता है, तो stock market में काम करता है जी, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। प्लस कोई भी और पर्सन जो इंटरेस्ट लेना चाहता हो या फिर जो पोटेंशियल इन्वेस्टर बनना चाह रहा हो, जो फिर कोई इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा हो, तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाएगी वीडियो कि सर stock market से अगर हम कमाएंगे तो हमें टैक्स किस हिसाब से पे करना पड़ेगा। बड़ा ही मजेदार पॉइंट है। तो आइए जी स्टार्ट करते हैं। पूरी वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, थोड़ा सा मैं आपका टाइम जरूर लूंगा, थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग वीडियो रहेगी, लेकिन पूरी वीडियो को ध्यान से सुनना, नहीं तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो अच्छे से टाइम निकालकर इस वीडियो को सुनिएगा और इस वीडियो के एंड में जाकर मैं आपके लिए एक बढ़िया सा ऑफर भी लेके आया हूं, एक बम्पर ऑफर। ठीक है जी, तो बनिए रहेगा वीडियो में। आइए जी स्टार्ट करते हैं। सो, हमारा जो टॉपिक है that is <clears throat> taxability of income from the stock market. जो हमारी stock market होती है, share market होती है, उससे हम किस हिसाब से इनकम कमा सकते हैं। जो हमारी share market होती है, stock market, उससे हम किस हिसाब से इनकम कमा सकते हैं। अब पहले तो यह जानना पड़ेगा सर stock market में क्या-क्या आता है। stock market में शेयर्स हो गए, डिबेंचर्स हो गए, म्यूचुअल फंड की यूनिट्स हो गई, बॉन्ड्स हो गए, मतलब ये सारी सिक्योरिटी stock market में ट्रेड करी जाती है। जब आप लोगों को अच्छे से पता होगा stock market क्या होती है, तो stock market में ये सब चीजों की ट्रेडिंग होती है, इन्वेस्टमेंट होती है, किसमें, शेयर्स में, डिबेंचर्स में, म्यूचुअल फंड यूनिट्स में एंड बॉन्ड्स में। तो हम इन चारों यूनिट्स को कवर करके चलेंगे। तो इन सब के लिए मैं एक टर्म यूज कर रहा हूं कि sir stock market, securities of the stock market. ठीक है जी, तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि सर stock market में कितने तरीके की हमारी इनकम होती है। ठीक है जी, stock market में कितने तरीके की इनकम होती है। टैक्स जानने से पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि आपकी इनकम किस किस तरीके की हो सकती है इन द stock market. तो सबसे पहली इनकम आती है और बहुत मजेदार इनकम आती है क्या, intra day trading. सर ये intra day trading क्या का क्या मतलब है? देखो intra day trading का मतलब होता है कि जिस दिन आपने सिक्योरिटी को बाय किया, जिस दिन आपने सिक्योरिटी को बाय किया उसी दिन सेम डे आपको सिक्योरिटी को सेल भी करना पड़ेगा। अच्छा ये वीडियो ना मैं बहुत ज्यादा टेक्निकल नहीं रखूंगा, बहुत ही जनरल वीडियो रहेगी सो that हर कोई बंदा इसको समझ पाए। तो मैं ज्यादा income tax के सेक्शंस में, प्रोविजंस में, लॉ में वहां पर नहीं जाऊंगा, एक बहुत ही सिंपल वर्ड्स में इस वीडियो को रखूंगा। तो Intraday ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है कि जिस दिन आपने सिक्योरिटी को बाय किया उसी दिन आपको सिक्योरिटी को सेल करना पड़ेगा। जनरली क्या होता है कि बाय और सेल करने के लिए हम टर्म यूज करते हैं स्क्वायर ऑफ करना, मतलब जिस दिन आपने सिक्योरिटी का ऑर्डर बुक किया, क्योंकि क्या होता है सेल करने का भी ऑर्डर बुक किया जा सकता है, तो जिस दिन आपने सिक्योरिटी का ऑर्डर बुक किया सेम डे पे शाम को आपने उस सिक्योरिटी को क्या करना पड़ेगा जी, स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा। आपके पास सिक्योरिटी की डिलीवरी नहीं आती है, आपके पास सिक्योरिटी की डिलीवरी नहीं आती है। फॉर एग्जाम्पल आज सुबह नौ बजे, एक एग्जाम्पल है, आज सुबह नौ बजे रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो शेयर था वो चल रहा था लेटेस्ट से तीन सौ छब्बीस रुपए का, तो मैंने एक ऑर्डर बुक कर दिया buy Reliance industry ten shares at the rate of three twenty six. अगर मैं Intraday करना चाहता हूं तो मुझे शाम को उस सिक्योरिटी को स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा, मतलब बेचना पड़ेगा, चाहे वो कोई भी प्राइस चल रहा हो, चाहे वो तीन सौ छब्बीस की जगह तीन सौ अट्ठाईस हो जाए, चाहे वो तीन सौ चौबीस हो जाए, मुझे सिक्योरिटी को क्या करना पड़ेगा सर, ट्रेड ऑफ करना पड़ेगा। अब बात आती है सर हम इससे इनकम कैसे कमा सकते हैं। देखो ट्रेड ऑफ करोगे तो ट्रेड ऑफ करने की वजह से, स्क्वायर ऑफ करने की वजह से आपको फायदा भी हो सकता है और नुकसान भी हो सकता है। तो वही प्रॉफिट और लॉस आपकी क्या है जी, इनकम कहलाती है इन द stock market. यहां पर मैं बात कर रहा हूं Taxability of income. इस वीडियो में मैं बात कर रहा हूं Taxability of income. तो मेरा जो फोकस रहेगा, मेरा फोकस रहेगा प्रॉफिट के ऊपर। लॉसेस कैसे करेंगे, लॉसेस को कैसे सॉर्ट ऑफ किया जाएगा, उसके लिए सर हम किसी एक अलग वीडियो में देखेंगे, क्योंकि उसके लिए income tax के प्रोविजंस अलग है। मेरा बात रहेगा कि प्रॉफिट अगर फायदा हो गया तो हम इसको कैसे टैक्सेबल करेंगे। तो देखिए जी, एक तो होगी हमारी Intraday की ट्रेडिंग की इनकम की, मतलब जिस दिन आपने सिक्योरिटी परचेज करी उसी ऑर्डर बुक किया उसी दिन आपको सिक्योरिटी को क्या करना पड़ेगा, ट्रेड ऑफ, स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा, उससे भी आपको फायदा और नुकसान हो सकता है। अगली इनकम आती है जी capital gains. Capital gain का मतलब क्या होता है? कैपिटल गेन्स मींस आपने सिक्योरिटी को होल्ड करके रखा, आपने सिक्योरिटी को क्या करके रखा, होल्ड करके रखा। मतलब मैंने आज शेयर खरीदा, किसी भी कंपनी का शेयर खरीदा, म्यूचुअल फंड के यूनिट्स खरीदे, बॉन्ड्स खरीदे, और उसको मैं वेट कर रहा हूं कि उसका प्राइस बढ़ेगा तो मैं उसे बेचूंगा, मतलब कुछ समय बाद मैं उसको बेच रहा हूं। तो यहां पर क्या कहलाया जाएगा, यहां पर जो भी इनकम होगी that is known as capital gain. इसमें आपके पास सिक्योरिटी की डिलीवरी आ जाती है इन योर डीमैट अकाउंट। जो भी आप अपने ब्रोकर के पास डीमैट अकाउंट खुलवाते हो तो वहां पर आप चेक करना आपके डीमैट अकाउंट में क्या इस टाइप की, अगर आप capital gain में डील करना चाह रहे हो तो आपके पास stock की डिलीवरी आ जाएगी। लेकिन अगर आप Intraday ट्रेडर हो तो आपके पास शेयर की डिलीवरी नहीं आती है, आप डीमैट में अपना चेक भी कर सकते हो।
अगली इनकम आती है हमारे पास इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम। देखो अपनी सिक्योरिटीज पे आप इंटरेस्ट भी कमा सकते हो और डिविडेंड भी कमा सकते हो। जनरली जो इंटरेस्ट मिलता है, इंटरेस्ट किस पे मिलता है? इंटरेस्ट मिलता है डिबेंचर्स पे या फिर बॉन्ड्स पर, जिस पे फिक्स रेट पे आपको क्या मिलता है जी? इंटरेस्ट मिलता है। और डिविडेंड किस पे मिलता है? डिविडेंड आपको मिलता है जी शेयर्स पर एंड म्यूचुअल फंड की यूनिट्स पर। शेयर्स पर और म्यूचुअल फंड की यूनिट्स पर आपको क्या मिलता है जी? डिविडेंड मिलता है। तो ये भी एक तरीके की इनकम होती है कि इंटरेस्ट कमा लिया या डिविडेंड कमा लिया। तो हमने देखा कि stock market से हमारी तीन तरीके की इनकम होती है। एक होती है intra day ट्रेडिंग, जैसे कि नाम बता रहे हैं कि विद इन द डे, डे आपको कितना फायदा और नुकसान होता है, that is known as intraday trading. Capital gains, capital gain का मतलब क्या होता है कि आपने सिक्योरिटी को होल्ड करके रखा। और third is your interest and dividend income. ठीक है जी, अब हम बढ़ते हैं आगे। आगे देखो, अगर मैं बात करूं Intraday ट्रेडिंग की, तो income tax का एक्ट, income tax का लॉ कहता है कि Intraday ट्रेडिंग को आप अपनी नॉर्मल बिजनेस इनकम मानेंगे, कि Intraday ट्रेडिंग को आप अपनी नॉर्मल बिजनेस इनकम मानेंगे। मतलब जो एक बिजनेस करा जा, जो एक पर्सन बिजनेस कर रहा है, तो वो अपनी नॉर्मल बिजनेस इनकम के साथ ही Intraday ट्रेडिंग को क्या करेगा जी, क्लब करके चलेगा। इसको income tax के टर्म्स में बोलते हैं हम स्पेक्यूलेटिव, स्पेक्यूलेटिव बिजनेस। क्या बोला जाता है जी? स्पेकुलेटिव बिजनेस। तो अगर आप Intraday ट्रेडर है तो आपकी इनकम को नॉर्मल बिजनेस इनकम ही माना जाता है, स्पेकुलेटिव बिजनेस इनकम माना जाता है। सर अगर मैं बिजनेस नहीं करता, अगर आप मैं सैलरी क्लास एम्प्लॉय तो आप सैलरी क्लास एम्प्लॉय हो, तब भी आपकी Intraday ट्रेडिंग को बिजनेस इनकम माना जाएगा। तो Intraday ट्रेडिंग मतलब बिजनेस, एक तरीके से स्पेकुलेटिव बिजनेस हो गया, तो इसकी इनकम क्या रहेगी आपकी? नॉर्मल बिजनेस इनकम रहेगी। तो अगर ये नॉर्मल बिजनेस इनकम रहेगी तो इसका टैक्स भी क्या लगेगा जी? नॉर्मल स्लैब रेट के हिसाब से लगेगा। ठीक है जी। अच्छा एक और चीज, हम यहां पर जो Taxability डिस्कस कर रहे हैं, हम यहां पर जो Taxability डिस्कस कर रहे हैं वो डिस्कस कर रहे हैं फॉर फाइनेंशियल ईयर 2021, जो आपके लेटेस्ट फाइनेंशियल ईयर है दैट इज 2021। 2021 के हिसाब से हम डिस्कस करके चल रहे हैं आपकी Taxability. ठीक है जी। तो पुराना जो भी लॉ होता है तो उसके ऊपर मैं नहीं आ रहा, मैं जो लेटेस्ट करंट लॉ है उसकी बात कर रहा हूं, फाइनेंशियल ईयर 2021। ठीक है जी। उसके बाद आती है जी आपकी capital gain. थोड़ी बहुत बातें मैं लास्ट ईयर की भी बता दूंगा कि सर लोगों के दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि हम तो अभी 19-20 की रिटर्न भरेंगे, तो आप 19-20 के बारे में बताएं, तो जहां बताना पड़ेगा 19-20 के लिए मैं आपको बता दूंगा। ठीक है जी, लेकिन मेरा फोकस 2021 के ऊपर ज्यादा रहेगा। अगली इनकम आती है हमारी capital gain. Capital gain income आपकी दो तरीके की होती है, एक होती है आपकी शॉर्ट टर्म capital gain और एक होती है आपकी long term capital gain. Short term capital gain और लॉन्ग टर्म capital gain, मतलब अगर आप सिक्योरिटी को होल्ड करके बेचते हो तो जो आपके पास प्रॉफिट हो रहा है तो वो शॉर्ट टर्म नेचर का भी हो सकता है, वो लॉन्ग टर्म नेचर का भी हो सकता है। इसके ऊपर मैं अभी डिटेल में अगली स्लाइड में आऊंगा।
उसके अगली इनकम हमारी थी इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम, इसकी Taxability के बारे में देखते हैं। देखो जी, अगर मैं इंटरेस्ट इनकम की बात करूं, मतलब अगर आपको डिबेंचर या बॉन्ड्स में इंटरेस्ट मिल रहा है तो इंटरेस्ट को आप अदर सोर्सेज इनकम मानोगे। इंटरेस्ट को क्या माना जाता है जी? अदर सोर्सेज इनकम माना जाता है। और इसके ऊपर जो टैक्स लगता है वो नॉर्मल, वो नॉर्मल आपका स्लैब रेट के हिसाब से लगता है। इसके ऊपर जो टैक्स लगता है वो नॉर्मल आपका क्या लगता है सर? स्लैब रेट के हिसाब से टैक्स लगता है। जो income tax के स्लैब चल रहे हैं उसके हिसाब से आपका अदर सोर्सेज की इनकम के ऊपर भी टैक्स लग जाता है। ठीक है जी। टीडीएस वगैरह भी कट जाता है इसके ऊपर। कुछ टीडीएस के भी प्रोविजंस होते हैं कि कंपनीज डिबेंचर्स वगैरह पे इंटरेस्ट पे करते टाइम पे टीडीएस भी काट लेती है, तो टीडीएस में हमें इतना अभी जाना नहीं है इस वीडियो में। उसके बाद जो इनकम होती थी हमारी क्या होती थी सर? डिविडेंड इनकम होती थी। तो डिविडेंड इनकम में बड़ा एक मजेदार पॉइंट है। डिविडेंड इनकम में एक मजेदार पॉइंट क्या है कि अगर आपको डिविडेंड मिल रहा है किसी डोमेस्टिक कंपनी से, डोमेस्टिक कंपनी मतलब इंडियन कंपनी से, और डिविडेंड मिल रहा है आपको फॉरेन कंपनी से। देखो जी, अगर मैं बात करूं फॉरेन कंपनी की, तो फॉरेन कंपनी पे जो आपको डिविडेंड इनकम मिलती है वो आपकी टैक्सेबल होती है। फॉरेन कंपनी के शेयर पे आपको अगर डिविडेंड इनकम मिलती है तो वो आपकी टैक्सेबल होती है। टैक्सेबल वही आपकी नॉर्मल स्लैब रेट के हिसाब से ही रहेगी। लेकिन मजेदार पॉइंट है डोमेस्टिक कंपनी का। सर अगर मैं बात करूं फाइनेंशियल ईयर 2021 से पहले, मतलब अगर हम आप आईटीआर भरोगे 19-20 की, फाइनेंशियल ईयर 19-20 की, तो डोमेस्टिक कंपनी के शेयर पे अगर आपको डिविडेंड मिला है तो वो 1 लाख रुपए तक का एग्जेम्प्ट था। वो 1 लाख रुपए तक का एग्जेम्प्ट था अंडर सेक्शन 1034। income tax एक्ट में सेक्शन आता है 1034, तो 1034 के अंदर 1 लाख रुपए तक का आपका डिविडेंड एग्जेम्प्ट था। अगर 1 लाख से ऊपर का है तो आपका डिविडेंड टैक्सेबल हो जाता था। लेकिन फाइनेंशियल ईयर <clears throat> 2021 से जो अब लेटेस्ट बजट आया 2021, उसमें क्या किया जी, डिविडेंड इनकम को टैक्सेबल कर दिया। अब 1 रुपए का भी डिविडेंड आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। और अगेन वही चीज अदर सोर्सेज की इनकम में उसको डालकर आप क्या करेंगे जी, टैक्स करेंगे, मतलब नॉर्मल स्लैब रेट के हिसाब से आपका वो टैक्स हो जाएगा। आई बात समझ में, इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम की। तो सर ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत अच्छे से उसको समझ लीजिएगा। Intraday ट्रेडिंग हमने यहां पर डिस्कस कर लिया और इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम यहां पर डिस्कस कर लिया। capital gain पे अभी मैं अगली स्लाइड में आऊंगा। तो Intraday ट्रेडिंग में हमने क्या सीखा जी, Intraday ट्रेडिंग में हमने देखा कि Intraday ट्रेडिंग से जो भी मेरे को फायदा नुकसान हो रहा है उसको मैं नॉर्मल बिजनेस इनकम मानूंगा और टैक्स लगा दूंगा स्लैब रेट पे। और अगर इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम है तो इंटरेस्ट को तो अदर सोर्सेज की इनकम मानकर नॉर्मल टैक्स स्लैब रेट पे टैक्स लगा देंगे। और डिविडेंड इनकम में अगर आप फाइनेंशियल ईयर 1920 की बात करें तो 1 लाख रुपए तक डोमेस्टिक कंपनी का डिविडेंड एग्जेम्प्ट था, लेकिन फाइनेंशियल ईयर 2021 की बात करें तो सर डिविडेंड में कोई डोमेस्टिक नहीं कोई फॉरेन नहीं, सब <clears throat> डिविडेंड को क्या कर दिया जी, टैक्स कर दिया गया। पहले फॉरेन कंपनी का जो डिविडेंड था वो टैक्सेबल था और डोमेस्टिक का 1 लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट था अंडर सेक्शन 1034।
Clear है जी पॉइंट? आइए जी अब हम आगे बढ़ते हैं। अगली स्लाइड जो आती है वो आती है मेरी Taxability, Taxability of capital gains, कि सर capital gains के ऊपर कैसे Taxability रहेगी। तो देखो जी, capital gain हमारे दो तरीके के थे, एक था शॉर्ट टर्म capital gain और एक था लॉन्ग टर्म capital gain. अगर मैं शॉर्ट टर्म capital gain की बात करूं तो शॉर्ट टर्म capital gain का मतलब क्या होता है कि अगर आप अपनी सिक्योरिटीज को with in a year sale कर देते हो, अगर आप अपनी सिक्योरिटीज को with in a year sale कर देते हो, with in year, with in a year कहां से sir? From the date of purchase. जिस दिन आपने परचेज करी उसके एक साल के अंदर अंदर अगर आप अपनी सिक्योरिटीज को बेच रहे हो तो आपकी जो इनकम रहेगी वो क्या रहेगी sir? Short term capital gain कहलाएगी। और अगर आप अपनी सिक्योरिटीज को एक साल के बाद बेचते हो, डेट ऑफ परचेज से एक साल के बाद बेचते हो, मतलब आपका पीरियड ऑफ होल्डिंग, इसमें टेक्निकली अगर बोलूं तो क्या बोला जाता है, पीरियड ऑफ होल्डिंग अगर आपका मोर देन वन ईयर है, अगर आपका period of holding more than one year है या ट्वेल्व, अगर income tax एक्ट में जाए तो बारह महीने लिखा है तो मैं एक ईयर बोल देता हूं for the, uh, sake of understanding. तो अगर आपका period of holding more than twelve months है तो सर आपकी जो गेन रहेगी वो क्या कहलाएगी जी? लॉन्ग टर्म capital gain कहलाएगी। शॉर्ट टर्म capital gain की Taxability के बारे में अगर बात की जाए तो sir short term capital gain पे टैक्स लग जाता है किस रेट पर? फ्लैट पंद्रह परसेंट के रेट पर आपका short term capital gain taxable हो जाता है। मतलब अगर आपने शॉर्ट टर्म capital gain पे सौ रुपए कमाए हैं तो आपके ऊपर फ्लैट पंद्रह परसेंट का टैक्स लग जाएगा, मतलब पंद्रह रुपए का आपको क्या करना पड़ेगा जी? टैक्स पे करना पड़ेगा। ठीक है जी, फ्लैट फिफ्टीन परसेंट का आपका शॉर्ट टर्म capital gain का टैक्स लग जाता है। ठीक है जी, लेकिन इसमें एक income tax एक्ट में कंडीशन लिखी होती है, if STT is paid, if STT is paid. तो अगर मैं <clears throat> share market की बात करूं तो सर हर ट्रांजैक्शन पे सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स, एसटीटी मतलब सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स वो पे कर दिया जाता है, तो इसलिए हम उसमें ज्यादा डीप में नहीं जाते। तो आप ये मान के चलो कि पंद्रह परसेंट के ऊपर आपका टैक्स लग जाएगा। अच्छा सर, कुछ क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि सर हमें कैसे पता लगेगा कि मेरी शॉर्ट टर्म capital gain है और लॉन्ग टर्म capital gain है। आपका जो भी ब्रोकर है, आप ब्रोकर से अपनी ट्रेडिंग स्टेटमेंट लीजिए, आपको उस स्टेटमेंट से पूरा क्लैरिटी मिलेगी। ब्रोकर आपको डिटेल देगा पूरी कि कितनी आपकी Intraday ट्रेडिंग है, कितना आपका शॉर्ट टर्म capital gain है, कितना आपका लॉन्ग टर्म capital gain है। तो वो उसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, आप इजीली अपनी ब्रोकर से स्टेटमेंट मांग के आप आइडेंटिफाई करके चल सकते हैं। ठीक है जी। <clears throat> उसके बाद अगर मैं लॉन्ग टर्म capital gain की बात करूं तो लॉन्ग टर्म capital gain पे Taxability है जी दस परसेंट की, लेकिन कंडीशन क्या है, if long term capital gain exceeds rupees one lakh.
मतलब अगर आपका लॉन्ग टर्म capital gain जो कि पीरियड ऑफ होल्डिंग था बारह महीने से ज्यादा का, तो आप समझ गए वो चीज, तो अगर आपका लॉन्ग टर्म capital gain एक लाख से ज्यादा है तो आपके ऊपर दस परसेंट का टैक्स लग जाएगा। मतलब आपका अगर लॉन्ग टर्म capital gain एक लाख दस हजार का है तो आपके ऊपर दस परसेंट का टैक्स लग जाएगा, मतलब आपका ग्यारह हजार रुपए का टैक्स बनेगा। सर अगर एक लाख से कम का लॉन्ग टर्म capital gain है तो मजे की बात क्या है, वो हो जाता है एग्जेम्प्ट, उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता, वो हो जाता है exempt under section ten thirty eight. Under section ten thirty eight वो क्या हो जाता है जी, एग्जेम्प्ट हो जाता है। सर capital gain कैसे निकालूंगा? capital gain निकलता है आपका sale consideration minus cost of acquisition. Cost of acquisition मतलब परचेज कॉस्ट, तो ये आपका क्या निकल के आता है जी, capital gain निकल के आता है। फिर आप देखेंगे आपका लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है। सर लॉन्ग टर्म के लिए आपको यहां पर इंडेक्सेशन भी करनी होती है। इंडेक्सेशन मतलब अगर आपने दो हज़ार तीन चार में, अगर आपने दो हज़ार तीन चार में शेयर को परचेज किया था तो आपको इंडेक्स लगाकर दो हज़ार उन्नीस बीस की या बीस इक्कीस की वैल्यू निकाल के चलनी पड़ेगी। वो इंडेक्स चार्ट आपको income tax की वेबसाइट से अवेलेबल हो जाएगा, तो वो चीज आप कैलकुलेट कर लेना। कैसे, अगर मैं छोटा सा एग्जांपल लूं, मान लो आपका सौ रुपए का शेयर था दो हज़ार तीन चार में, जिसकी कॉस्ट थी सौ रुपए की, तो दो हज़ार तीन चार का इंडेक्स लो यहां पर और दो हज़ार उन्नीस बीस का इंडेक्स लो यहां पर, तो आपकी एक वैल्यू निकल के आ जाएगी, किस साल की, उन्नीस बीस की वैल्यू निकल के आ जाएगी। अकॉर्डिंगली आप टैक्स लगा सकते हैं। ठीक है जी। और ये बात हो रही है लिस्टेड सिक्योरिटी, क्योंकि सर stock market में सारी लिस्टेड सिक्योरिटीज होती है। अगर कोई अनलिस्टेड सिक्योरिटीज होती है, मतलब किसी ने नॉर्मली किसी अनलिस्टेड कंपनी के शेयर को परचेज सेल किया है, तो सर उसकी Taxability अलग है, वो किसी और सेपरेट वीडियो में डिस्कस होगा। यहां पर मैं कंप्लीटली stock market की बात कर रहा हूं। आई होप ये दो इनकम आपको समझ में आई होगी, शॉर्ट टर्म capital gain और लॉन्ग टर्म capital gain. ठीक है जी, आइए जी। सो हाँ जी, तो हमने तीनों चीजें देख ली कि Intraday ट्रेडिंग पे कैसे टैक्स लगेगा। बताइए जी, Intraday ट्रेडिंग पे कैसे टैक्स लगेगा? नॉर्मल बिजनेस इनकम मान के टैक्स लगा दो। इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम पे सर इंटरेस्ट को अदर सोर्सेज की इनकम मानकर नॉर्मल स्लैब रेट पे टैक्स लगाओ। डिविडेंड फाइनेंशियल ईयर 2021 से तो सर डिविडेंड पे नॉर्मल टैक्स लगेगा, अदर सोर्सेज की इनकम मान के उस पर नॉर्मल टैक्स लगेगा। लेकिन अगर आप उन्नीस बीस की रिटर्न भरोगे तो उन्नीस बीस के डिविडेंड के ऊपर आपका टैक्स जो लगेगा वो लगेगा सर किस रेट पर, वो लगेगा सर बताइए जी किस रेट पे, अगर आपको याद हो तो, भूले तो नहीं। हाँ जी, अगर मैं बात करूं <clears throat> डिविडेंड इनकम की उन्नीस बीस के ऊपर, तो आपका डिविडेंड इनकम दस लाख रुपए तक की एग्जेम्प्ट थी और उसके बाद आपका टैक्स लग जाएगा। ठीक है जी।
अब आते हैं बड़ा एक इंटरेस्टिंग पॉइंट कि सर हमें ITR कौन कौन सी भरनी है, हमें ITR फॉर्म कौन कौन से भरने हैं। अगर हमारी stock market से इनकम हो रही है तो ITR फॉर्म कौन कौन से भरने हैं। देखिए जी, अगर आपकी इनकम है सिर्फ और सिर्फ capital gain की, मतलब अगर आपकी इनकम है सिर्फ और सिर्फ किसकी, capital gain की इनकम है, तो आपको ITR 2 भरना है, आपको ITR फॉर्म अपना 2 भरना है अगर आपकी capital gain की इनकम है। सर अगर मेरी सैलरी इनकम है, बिजनेस इनकम है, तो आपको सर सैलरी और बिजनेस के हिसाब से ITR सेलेक्ट करनी है और capital gain का हेड आपको हर ITR में मिलेगा ही मिलेगा। ITR 2 किसके लिए है? सिर्फ अगर आपकी capital gain की इनकम है तो, ठीक है जी। वैसे कई सारी ITR होती है, जैसे ITR 1 होती है जिसकी सैलरी वगैरह की इनकम होती है, ITR 2 होती है जिसकी आपकी capital gain या अदर सोर्सेज की इनकम होती है। अच्छा, अगर आपकी अदर सोर्सेज की इनकम है तब भी आप ITR 2 भर सकते हो, सिर्फ अदर सोर्सेज की। ITR 3 होती है आपकी बिजनेस की, ITR 4 भी आपकी बिजनेस की होती है प्रेजेंटिव स्कीम वाली, ITR 5 जनरली पार्टनरशिप फर्म्स वगैरह भरती हैं, ITR 6 कंपनीज भरती हैं, ITR 7 आपकी ट्रस्ट वगैरह भरती हैं। तो ITR की एक पूरी लिस्ट आपको income tax की वेबसाइट पे मिल जाएगी। तो अगर आपकी capital gain की इनकम है, चाहे वो शॉर्ट टर्म हो चाहे वो लॉन्ग टर्म हो, तो आपको ITR 2 भरनी है सिर्फ capital gain की इनकम है तो। उसके बाद अगर आपकी Intraday ट्रेडिंग की इनकम है, सर अगर मेरी Intraday ट्रेडिंग की इनकम है तो आपको ITR 3 भरनी होती है, आपको ITR 3 भरनी होती है। अब मजे की बात क्या आती है, सर मेरी Intraday भी है और capital gain भी है तो मैं क्या भरूं? तो आपको Intraday के हिसाब से ITR 3 तो भरनी ही पड़ेगी। और जैसा मैंने आपको बताया कि capital gain का हेड आपको हर ITR फॉर्म में मिलेगा, तो आप ITR 3 में Intraday ट्रेडिंग और capital gain की इनकम को भर सकते हैं, ठीक है जी। और अदर सोर्सेज की इनकम की अगर मैं बात करूं, अदर सोर्सेज वही आपकी इंटरेस्ट और डिविडेंड की बात करूं, तो वो आपको किसी भी ITR फॉर्म में उसका हेड अवेलेबल हो जाता है, चाहे वो ITR 1 हो, 2 हो, 3 हो, मतलब कोई भी ITR हो, वहां पर आपको अदर सोर्सेज और capital gain के हेड तो मिलेंगे ही मिलेंगे। तो आपको सेलेक्ट, सिलेक्शन आपको अच्छे से करके चलनी पड़ेगी। और अगर आप कंफ्यूज होते हैं तो सर प्रोफेशनल्स हैं आपके ca, CS, CMA, जिससे भी आप अपना काम करवाते हैं, वो आपको प्रॉपरली गाइड कर देंगे, ठीक है जी। उसके बाद बड़ा मजेदार पॉइंट, बहुत ही मजेदार पॉइंट जो बिजनेसमैन अक्सर ही सोचते हैं कि sir tax audit, tax audit होता है सेक्शन 44 एबी के अंदर, सेक्शन 44 एबी के अंदर Tax Audit की लिमिट्स क्या है? Tax Audit में टर्नओवर की लिमिट रहती है कि अगर आपकी टर्नओवर, अगर आप प्रिजम्पटिव स्कीम फॉलो कर रहे हैं, मतलब अगर आप सेक्शन 44 एडी को फॉलो कर रहे हैं, तो अगर आपकी टर्नओवर 2 करोड़ से एक्सीड कर जाती है, 2 करोड़ से एक्सीड कर जाती है तो आपको Tax Audit कराना पड़ेगा। और अगर आपकी 44 एडी स्कीम नहीं है, अगर आपके पास सेक्शन 44 एडी स्कीम आप ऑप्ट नहीं कर रहे हैं, एडी सॉरी नहीं ऑप्ट कर रहे हैं, तो अगर आपकी 1 करोड़ से ऊपर की टर्नओवर है तो आपको Tax Audit कराना पड़ेगा। Tax Audit मतलब आपके जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं उनका ऑडिट किया जाता है by a qualified chartered accountant. जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट होता है वो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स का ऑडिट करता है और फॉर्म्स को फाइल करता है with the income tax department. ठीक है जी, तो ये आपके Tax Audit के प्रोविजन होते हैं। अब मजे की बात क्या है सर, स्पेकुलेटिव बिजनेस मतलब Intraday ट्रेडिंग में टर्नओवर की डेफिनेशन थोड़ी चेंज हो जाती है। कैसे? देखो जी, इनको मैं थोड़ा रब करूँ, देखो बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है। अगर आप Intraday ट्रेडर हैं, अगर आप क्या हैं जी सर, Intraday ट्रेडर हैं, Intraday ट्रेडर हैं, या आप नॉर्मल बिजनेस कर रहे हैं और साथ साथ Intraday भी करते हैं, तो सर आपको Intraday की ट्रेडिंग में भी, ट्रेडिंग को भी आपको टर्नओवर में इंक्लूड करना पड़ेगा। कैसे टर्नओवर में इंक्लूड करना पड़ेगा, क्या कहता है वो point? While calculating the turnover for the purpose of tax audit in case of intraday trading, turnover means absolute profit. Turnover का क्या मतलब होता है? एब्सोल्यूट प्रॉफिट, मतलब आपको Intraday ट्रेडिंग में एक एब्सोल्यूट प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। वो एब्सोल्यूट प्रॉफिट आपका कैसे निकलेगा? Absolute profit is the sum of all the positive and negative difference from all the transaction during the period. मतलब अगर मैं बात करूँ फाइनेंशियल ईयर 1920 की, तो आप पूरे साल की ट्रांजैक्शन को चेक करो। Intraday ट्रेडिंग मतलब रोज की ट्रांजैक्शन को चेक करो, तो रोज आपको देखना पड़ेगा कि आपका क्या रिजल्ट रहा। मान लो आपको यहां पर 100 रुपए का फायदा हुआ, यहां पर 200 का फायदा हुआ, यहां पर 1000 का फायदा हुआ, यहां पर 2000 का लॉस हो गया, यहां पर 3000 का लॉस हो गया, यहां पर 500 का फायदा हुआ, 600 का फायदा। मतलब आपको देखना पड़ेगा कि रोज आपकी क्या ट्रांजैक्शन हुई है, तो आपको सबको टोटल करना पड़ेगा, वो आपका एब्सोल्यूट प्रॉफिट रहेगा या टर्नओवर रहेगा। लेकिन मजे की बात क्या है, sum of all positive and negative differences, मतलब जो आपके नेगेटिव डिफरेंसेस आ रहे हैं, ये जो दो दो हजार तीन तीन हजार पे माइनस आ रहे हैं, इन माइनस को आप कंसिडर नहीं करोगे, आपको इनको भी नॉर्मली ऐड करके चलना पड़ेगा, इनको भी नॉर्मली क्या करके चलना पड़ेगा, ऐड करके चलना पड़ेगा। एक छोटा सा एग्जांपल दोबारा समझाता हूं। मान लो फर्स्ट अप्रैल को आपको 500 का प्रॉफिट हुआ, सेकेंड अप्रैल को आपको 300 का फायदा हुआ, थर्ड अप्रैल को आपको 300 का फिर फायदा हुआ, फोर्थ अप्रैल को आपको 800 रुपए का लॉस हो गया, फिफ्थ अप्रैल को आपको 200 रुपए का फायदा हुआ, और सिक्स्थ अप्रैल को आपको 200 का फायदा हुआ, और सेवेंथ अप्रैल को आपको, आपको 500 रुपए का लॉस हो गया। मेरे को अगर पूरे वीक की टर्नओवर चाहिए, एब्सोल्यूट प्रॉफिट चाहिए, तो मैं कैसे लूंगा? आप ऐड कर दो सबको, आप क्या कर दो जी, ऐड कर दो सबको, 500 प्लस 300 प्लस 300, और ये जो 800 आपको नेगेटिव है ना, इसको भी ऐड कर दो, प्लस 800 प्लस 200 प्लस 200 प्लस 500, मतलब कितना हो गया, 5 और 3 8 और 3 11, 11 और 8 19, 20 21 22 23, 23 और 5, 23 और 5 28। तो मतलब 2800 रुपए का एब्सोल्यूट आपका प्रॉफिट हो गया और वो आपकी टर्नओवर कहलाएगी। ऐसे अगर आप पूरी साल का काम कर लेंगे तो वो आपकी टर्नओवर कहलाएगी और अगेन वही आपकी 1 करोड़ और 2 करोड़ की लिमिट में ऐड हो जाएगी। तो आपको बड़ा ध्यान रखना पड़ता है। कुछ बिजनेसमैन क्या गलती कर जाते हैं, वो Tax Audit के टाइम पे Intraday को कंसिडर ही नहीं करते या फिर गलत कैलकुलेशन कर जाते हैं। तो कई बार क्या होता है, Intraday ट्रेडिंग की वजह से उनकी फर्म Tax Audit की लिमिट में आ जाती है। ठीक है जी, तो आपको ये Tax Audit बड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा। अगेन इस चीज की कैलकुलेशन में भी आप अपने प्रोफेशनल्स की मदद ले सकते हैं। ठीक है जी, चलिए जी, तो ये मेरी एक वीडियो थी जिसमें मैंने पूरी कोशिश करी कि आपको Stock Market की Taxability, मतलब income tax के क्या-क्या प्रोविजन लगभग लगते हैं अपना Stock Market के ऊपर, वो बताने की कोशिश करी। So <clears throat> thanks a lot for your patience listening. आपने मुझे बड़ी आराम से, बड़ी ध्यान से, बड़े इत्मीनान से सुना, तो सर उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, आप मुझे कॉन्टैक्ट करके चल सकते हैं। यहां पर एक मिनट, हाँ जी, ये मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है। ca varun जैन मेरी फर्म है जी, Jain PVN company chartered accountants. ये कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, आप कॉन्टैक्ट मुझे कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन आपका, कोई भी क्वेरी, आपकी कोई भी एडवाइस आपको चाहिए हो तो। बम्पर ऑफर जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था, बम्पर ऑफर क्या है जी, <clears throat> मेरे जो फर्म के पार्टनर है ca पुनीत जैन, उन्होंने एक चैनल क्रिएट किया हुआ है। उसमें वो क्या करते हैं जी, जितनी भी income tax की अपडेट्स हैं, जीएसटी की अपडेट्स हैं, आजकल लोन चल रहा है, लोन की अपडेट है, एमएसएमई लोन्स की अपडेट्स हैं, वो सारी एक वीडियो फॉर्म में वो आपको अपने चैनल पर प्रोवाइड करते हैं। प्लस मैंने उनसे रिक्वेस्ट करी है, वो अब आपको एक सीरीज बना के देंगे जिसमें आप अलग-अलग हेड की इनकम की Taxability जान सकते हैं। मतलब अगर आपकी सैलरी इनकम है तो टैक्स कैसे निकालोगे, बिजनेस इनकम है तो टैक्स कैसे निकालोगे, अदर भी टाइप की इनकम है तो आप टैक्स कैसे निकालोगे निकालोगे। क्योंकि पता है क्या होता है, दिक्कत क्या आती है कि जो बिजनेसमैन है वो अपने प्रोफेशनल के पास तो जाता है। सर मेरा ये मानना है कि बिजनेसमैन को थोड़ी बहुत खुद भी नॉलेज होनी चाहिए। एटलीस्ट आप अपना काम किसी प्रोफेशनल से करा लीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको खुद भी पता होना चाहिए कि भाई आपके ऊपर क्या प्रोविजंस लगते हैं। पूरा डिटेल में ना हो तो एक आपको एक जनरल टर्म्स में एक ओवरव्यू आपको जरूर पता होना चाहिए। तो मेरी पूरी कोशिश रही थी कि मैं आपको एक जनरल फॉर्म में बता दूं, बाकी आप किस तरीके से अपने प्रोफेशनल की मदद लेंगे वो आप ले सकते हैं। ca पुनीत जैन के चैनल का जो लिंक है, एक मिनट, हाँ जी, ca पुनीत जैन जो मेरे पार्टनर है, उनके जो चैनल का लिंक है वो आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो आप जाइए उनके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पाइए ढेर सारी income tax updates, GST updates, loans updates, सारी आजकल की लेटेस्ट अपडेट्स उनके चैनल पे आपको भर भर के मिलेंगी। और अगर आप मेरे चैनल पे भी नए हैं तो सर मेरे चैनल को लाइक, मेरी इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और जितने भी बिजनेसमैन हैं, स्टूडेंट्स हैं जो इंटरेस्टेड है stock market में, तो सर stock market ही इंटरेस्टेड हो, कमाना चाहते हो, तो सर उसकी Taxability के बारे में भी जान लेना। तो इस वीडियो को हर ट्रेडर, हर इन्वेस्टर के साथ जरूर शेयर करना। ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच। मिलेंगे किसी अगली वीडियो में। Till then take care of yourself, bye bye. और एक और लास्ट चीज, अगर आपको ये Ppt चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इस Ppt का लिंक दे दूंगा, तो आप इस Ppt को डाउनलोड करके देख सकते हैं। ठीक है जी, चलिए।